नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत करते हैं UKSSC CRACKER में। तो लोक सेवा आयोग द्वारा बहुत जल्द एपीएस की भर्ती निकाली जा रही है। एपीएस होता है एडिशनल प्राइवेट सेक्रेटरी, जिसको हिंदी में अपर निजी सचिव भी कहते हैं, ठीक है। इसके बारे में हम जानेंगे कि क्या-क्या क्वालिफिकेशन आपको चाहिए, क्या एज लिमिट होनी चाहिए और जो एग्ज़ाम पैटर्न रहेगा किस तरह का रहेगा और सिलेबस क्या आएगा। तो पूरी डिटेल वीडियो रहेगी, तो एंड तक आपको पूरा देखना है, ठीक है। तो आप देख सकते हैं अपर निजी सचिव, जिसको उत्तराखंड सचिवालय में कार्यरत होगा, ठीक है। तो जो वेतन रहेगा इसमें 9,300 से 34,800 तक। जो ये पद हैं ये 2017 में पोस्ट आई थी, उसका जो डिटेल है वो मैं आपको दिखा रहा हूँ। इसमें सिर्फ हम ये देख रहे हैं कि जो शैक्षणिक योग्यता रहेगी, जो एजुकेशन क्वालिफिकेशन रहेगी वो किस तरह की रहेगी। हमें अभी पद संख्या चेंज हो सकती है, जैसे इसमें एक, एक सौ सत्रह है तो ज़्यादा भी हो सकती है, 300-400 भी हो सकती है, तो वो अलग चीज़ है, ठीक है। तो सबसे पहले आपको क्या होना चाहिए, आपके पास मान्यता प्राप्त कंप्यूटर का डिप्लोमा होना चाहिए, या अगर आपने बीसीए या कुछ करा है तो वो आपके पास होना अनिवार्य है, ठीक है। या हिंदी के न्यूनतम 80 शब्द प्रति मिनट और कंप्यूटर पर हिंदी टंकन न्यूनतम 8000 की डिप्रेशन प्रति घंटे की गति होनी चाहिए, ठीक है। तो इसमें आपको कंप्यूटर का टेस्ट भी होगा, ठीक है, ये बात आप याद रखिए। इसके बाद दूसरा देख लेते हैं अपर निजी सचिव, ये अलग रहता है, ये उत्तराखंड लोक सेवा आयोग, इसमें आपकी भर्ती होगी। ऊपर वाले की किसमें होगी, सचिवालय में, और ये रहेगी आपकी उत्तराखंड लोक सेवा आयोग में, ठीक है। इसमें अभी 5 पद दिखा रहा है, तो वेतन भी सेम रहेगा, ठीक है, क्वालिफिकेशन भी सेम है कि आपको कंप्यूटर का डिप्लोमा होना चाहिए या आपके पास डिग्री हो या कुछ भी स्थानक चलेगा, ठीक है, ग्रेजुएशन भी होगा। और हिंदी में आपकी जो स्पीड होनी चाहिए वो 8000 की डिप्रेशन प्रति घंटा, ये होना अनिवार्य। अगर आपको एक्स्ट्रा वो चाहिए, मार्क्स चाहिए, तो आपके पास एनसीसी या एनएसएस का कुछ भी सर्टिफिकेट हो, ठीक है। आयु सीमा देख लेते हैं। आयु सीमा आपकी 18 साल से 42 तक है, ठीक है, 18 से 42 ये चीज़ हो गई। अब ये देख लेते हैं कि जो हमारा सिलेबस रहेगा और क्या किस तरह का एग्ज़ाम होगा, प्री होगा, मेंस होगा, वो देख लेते हैं, ठीक है। और एक बात और, इसमें कंप्यूटर का जो डिप्लोमा है वो हटा दिया गया है, ठीक है। पहले क्या हो रहा था, जो 2017 में पोस्ट आई थी उसमें आपको कंप्यूटर का सर्टिफिकेट होना चाहिए या कुछ भी डिप्लोमा होना चाहिए। तो अभी जो पोस्ट आएगी उसमें आपको कंप्यूटर का डिप्लोमा या सर्टिफिकेट नहीं मांगेंगे, हाँ, लेकिन आपसे कंप्यूटर का टाइपिंग टेस्ट ज़रूर कराएंगे, ठीक है। ये बहुत बड़ी अपडेट है, तो ये मैं आपको बता रहा हूँ। इसके बाद जो पाठ्यक्रम का बात करें तो आपका जो एग्ज़ाम होगा वो दो भागों में होगा, ठीक है। लोक सेवा आयोग के जो भी एग्ज़ाम होते हैं वो दो भागों में होते हैं, एक तो प्री होता है और एक मेंस होता है, ठीक है। जो प्री रहेगा उसमें आपका एक सौ डेढ़ सौ नंबर का क्वेश्चन पेपर रहेगा, ठीक है। उसमें आपको सामान्य जो हिंदी रहेगी वो आएगी कितनी, 45 नंबर की। इसमें आपको वर्ण, संधि ये सब आपको याद करने होंगे, आप देख सकते हैं। इसका मैं आपको पीडीएफ भेज दूंगा, ठीक है, टेलीग्राम में आपको प्रोवाइड करा दूंगा। ये आपको मुहावरे, शुद्ध वाक्य, वचन सब याद करने होंगे।
दूसरा जो भाग होता है सामान्य अध्ययन अध्ययन, ठीक है, ये आपका पैंतालीस मार्क्स का होगा। इसमें आपको सामान्य विज्ञान और दैनिक जीवन में जो भी रहता है जनरल नॉलेज के बारे में पता होना चाहिए, ठीक है। उत्तराखंड की संस्कृति, राष्ट्रीय स्वतंत्रता आंदोलन, ये सब आपको देखने होंगे, ठीक है। ये उत्तराखंड से ही रिलेटेड रहेगा, ये आपको देखना होगा। इसके बाद आएगा सामान्य बुद्धि प्रशिक्षण, इसको कहते हैं एप्टीट्यूड टेस्ट एक तरह का, ठीक है। रीजनिंग भी कहते हैं, रीजनिंग रहेगी जो कि सिंपल रहती है, उतना जो टेंथ लेवल तक का ही आता है। ये आपकी तीस नंबर की रहेगी। ये भी, ये इंग्लिश में सेम रहेगा, ठीक है। ये आपका जनरल रह गया, जन जनरल इंटेलिजेंस टेस्ट, ये तीस नंबर का हो गया। ये है आपका टोटल, ठीक है। प्रश्न जो होंगे पत्र, सामान्य अध्ययन, सामान्य हिंदी, हिंदी अनुलेखन, हिंदी टंकन, कंप्यूटर ज्ञान परीक्षा, सामान्य अंग्रेजी, ठीक है, अंग्रेजी अभिसुलेखन, ठीक है। ये सब आपके जो एग्ज़ाम होंगे वो अलग-अलग टाइम में होंगे, ये नहीं कि एक ही दिन होंगे, लेकिन जो टोटल प्रश्न पत्र बनेगा वो आठ बनेंगे, ठीक है। ये कुछ इस तरीके का मुख्य, ये पहले तो आपने जो ये है डेढ़ सौ नंबर का ये पास कर लिया, कितने के नंबर का, डेढ़ सौ, ठीक है, वो आपका प्री हो गया। ये आपका मेंस रहेगा। मेंस में आपको सामान्य अध्ययन, सामान्य हिंदी, ठीक है, ये सब आपको एग्ज़ाम आपके होंगे, अलग-अलग दिन होंगे। इसका मैं डिटेल वीडियो अलग से आपके लिए बना दूंगा। तो जो आपका मेंस का पेपर रहेगा कुछ इस प्रकार रहेगा, ठीक है। आपको ये सब उत्तराखंड की प्रमुख घटनाएं और जो भी प्राचीन, मध्यकालीन और ये सब आपको याद होने चाहिए, ठीक है। यह है सामान्य हिंदी, हिंदी के बारे में पूरा मुहावरे, अनेकार्थ, पर्यायवाची, हिंदी निबंध, ये आपकी लिखित परीक्षा होगी, ठीक है। वो ऑब्जेक्टिव है, ये आपकी लिखित परीक्षा होगी। इसके बाद हिंदी आशुलेखन, ये भी रहेगा, ये आपका 135 नंबर का रहेगा। हिंदी टंकन, इसमें आपका कंप्यूटर टेस्ट होगा, ठीक है। ये आपके इस तरीके से अंक रहेंगे कि आप अगर इतनी जल्दी स्कोर करेंगे तो इतने नंबर, अगर आपने कोई गलत करा तो वो अलग चीज़ है, ठीक है। कंप्यूटर का बेसिक ज्ञान आपके पास होना चाहिए और ये भी आपका आएगा। तो काफ़ी अच्छी पोस्ट है और आपको ज़रूर अभी से ट्राई करना चाहिए, ठीक है। अभी अभी से अगर आप कोशिश करेंगे तो जब भी पोस्ट निकलती है आप पहले से ही तैयार बैठे होंगे, ठीक है। ये आप देख सकते हैं। अंग्रेजी भी आपको आनी चाहिए, अंग्रेजी तो कोई भी कर ही लेता है। तो यही है जो नोटिफिकेशन है। तो अभी इन, इंतज़ार करिए ऑफिशियल नोटिफिकेशन आने का, जब भी आएगा तो मैं आपको ज़रूर बताऊंगा। तब तक के लिए चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए और बने रहिए मेरे साथ। Thank you and have a nice day.